तो हम लोग डायमेंशंस का यूज़ देख रहे थे कि कैसे डायमेंशंस का इस्तेमाल किया जा सकता है किसी फिजिकल क्वांटिटी का दूसरी फिजिकल क्वांटिटी से जो रिलेशन है, जो डिपेंडेंस है, वो पता करने के लिए। तो हमने देखा था कल लास्ट क्लास में जो भी था, एक तो वो टाइम पीरियड था सिंपल पेंडुलम का, एक वो रस्सी में झटका दिया था तो जो झटका था, जो डिस्टर्बेंस था, वो भी स्पीड से ट्रैवल कर रहा था, उसको लेके बात करी थी। और ऐसे तो बहुत सारे हो सकते हैं, तो एक दो और करेंगे प्रैक्टिस के लिए। हम्म, ये देखिए, ये हमने कहा कि यार ऐसा है, क्वेश्चन है कि अर्थ के सरफेस पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात हो रही है। ये देखिए, acceleration due to gravity at surface of earth, ठीक है, डिपेंड्स ऑन, दो बार लिख दिए क्या earth, <laughs> at surface of earth, ठीक। ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो हम जानते ही, स्मॉल जी चाहिए, डिपेंड्स ऑन एक तो मास ऑफ अर्थ, सही है, अर्थ का मास वो मैंने लिख लिया कैपिटल एम, और रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है, वो आपने लिख लिया अर्थ की रेडियस कैपिटल आर। और एक चीज़ बता दी, जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होता है कैपिटल जी, वो M one M two mass एक दूसरे पर फोर्स लगाते हैं, न्यूटन का ग्रेविटेशन का लॉ, एफ बराबर capital G M one M two by R square वो वाला, एंड यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कौन, कैपिटल जी, ठीक है। एज कुछ डिपेंडेंस मैंने लिख भी दिया, ऐसे स्मॉल जी बराबर सम जी की पावर एक्स, एम की पावर वाई, आर की पावर जेड। तो find X Y Z, X Y और जेड जो है इनकी वैल्यू पता करिए। तो आपको डायमेंशंस का इस्तेमाल करना और ये डिपेंडेंस पता करनी है। तो क्लास को रोकें और ये जवाब निकालने का प्रयास करें।
ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले ये जो लोग हैं इनके डायमेंशनल फार्मूले पता होना चाहिए। स्मॉल जी का डायमेंशनल फार्मूला होता है एल टी माइनस टू। भाई स्मॉल जी मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो acceleration metre per second square, तो मीटर का एल और पर सेकंड स्क्वायर तो माइनस टू। सेकंड यानी टाइम, टाइम के लिए सिंबल क्या होता है? कैपिटल टी। सही है। अब जो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है ये हमने निकाला हुआ है, इसका डायमेंशनल फार्मूला नहीं याद है तो फिर बता देते हैं। ये देखिए ऐसा है कि अगर M one M two mass एक दूसरे से आर दूरी पर हों तो वो लोग एक दूसरे पर जो फोर्स लगाते हैं कैपिटल एफ, वो होता है capital G M one M two upon R square. तो उससे आपने कैपिटल जी लिख लिया। अब इसमें सब डायमेंशनल फार्मूले लिखो। फोर्स का dimensional formula M L T minus two, दूरी के लिए एल का square upon mass capital M mass capital M. तो यहाँ से कैपिटल जी का डायमेंशनल फार्मूला आ गया M minus one L three T minus two. सही है। अच्छा, बाकी जो मास है उसका तो कैपिटल एम हो ही गया और रेडियस यानी कि लेंथ उसका एल हो गया। अब इसमें रखते हैं स्मॉल जी मतलब एल टी माइनस टू बराबर कैपिटल जी यानी ये की power x M minus one L three T minus two की पावर एक्स, एम की पावर वाई और एल की पावर जेड। ठीक, इधर की तरफ लेफ्ट साइड में ऐसे लिख लेंगे M zero L one T minus two, कोई दिक्कत नहीं है भाई, मास नहीं है भाई, राइट साइड में मास है लेफ्ट में नहीं है, तो हमने कहा लेफ्ट में भी मास लिख देंगे M zero, L simple L लिखा तो पावर वन और टी की पावर माइनस टू बराबर। इधर की तरफ एम की पावर देखो, यहाँ पे एम की पावर आएगी माइनस एक्स और ये वाई, तो एम की power minus x plus y, L की power three x plus Z और टी की पावर माइनस टू एक्स। ये देख लीजिए, इस तरह से हमने ये लिखा। अब लेफ्ट और राइट साइड की जो फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं उनकी जो पावर है वो बराबर कर दी जाए, कर देते हैं। तो आपको मिलेगा माइनस एक्स प्लस वाई बराबर जीरो, ये एक इक्वेशन, एम की power minus x plus y या एम की पावर जीरो, एल की power three x plus Z बराबर वन और तीसरा यहाँ से माइनस टू एक्स बराबर माइनस टू।
ठीक, अब हमें पहले तो इससे x की वैल्यू मिल गई, x बराबर वन आ गया। X की वैल्यू इसमें रख दोगे तो z आ जाएगा, z की वैल्यू वन माइनस थ्री यानी माइनस टू, और x की वैल्यू यहाँ रख दोगे तो y की वैल्यू वन आ जाएगी। देख लीजिए, बहुत सिंपल चीज़ हो गई। तो स्मॉल जी बराबर जी की पावर वन, एम की पावर वन, आर की पावर माइनस टू। तो स्मॉल जी बराबर G M upon capital R का स्क्वायर। ये लीजिए, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो ऐसे हम लोग ये डिपेंडेंस देख सकते हैं। एक बार ध्यान से देख लीजिए और क्लास रोक के कॉपी में ये सारी बात नोट कर लीजिए। हाँ जी, तो हम लोग फिर बात करते हैं एक और सवाल की, ऐसे ही ये देखते हैं। तो ये बताया कि sphere of radius R is moving in liquid of coefficient of viscosity eta, ठीक है, विद स्पीड v। Liquid में एक स्फीयर चल रहा है, स्फीयर की रेडियस are है, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी लिक्विड का ईटा और स्फीयर की स्पीड v। तो liquid applies viscous force F on object, ठीक है। अब हमसे कहा गया कि भाई find dependence of F on R eta V। मतलब आप ऐसे मान लीजिए कि एफ बराबर सम के आर की पावर ए, ईटा की पावर बी और वी की पावर सी, इस टाइप से। तो ए बी सी क्या होंगे ये पता करनी है, ठीक है। और बी ये के जो है ये कोई डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, ठीक है।
कि कोई डायमेंशनलेस कांस्टेंट है। अब हम कहेंगे यार ये तो हमें पता है, एफ बराबर six pi eta R V, सही है, ऐसा करके हमने पढ़ा होता है, सही है। तो मैंने कहा सपोज ये नहीं पता है हमें, अब यही निकालना है। अब इसमें जो डायमेंशनल फार्मूले हैं, फोर्स का वो आपको पता होता है, रेडियस वो आपको मालूम है, वेलोसिटी वो आपको पता है, ईटा का डायमेंशनल फार्मूला हमने ही निकाला है। हमने पिछली क्लासों में ये ईटा का डायमेंशनल फार्मूला निकाला है। दो प्रकार के फार्मूलों का यूज़ करके निकालते हैं, एक ईटा, एक तो यही रिलेशन का यूज़ करके निकाला था एफ बराबर six pi eta R V, ठीक है, और एक हमने वो निकाला था कि एफ बराबर ईटा वी अपान जेड करके निकाला था, ठीक है। तो वहाँ से आप देख लीजिए वो ईटा का क्या डायमेंशनल फार्मूला बताया था, तो वो यूज़ कर लीजिए, वो डायरेक्ट यूज़ कर लीजिए। अब ये मानते हैं कि अभी हमें ये रिलेशन नहीं पता है, हमने ईटा का सिर्फ डायमेंशनल फार्मूला वहाँ से नोट किया है, ये रिलेशन अभी हमें पता नहीं है, निकालना है। तो फिर यहाँ पर रखेंगे और ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो क्लास को रोकें और ये ए बी सी निकालने का प्रयास करें, ठीक है। तो हम लोग ध्यान देते हैं। सबसे पहले तो डायमेंशनल फार्मूला लिखेंगे। फोर्स होता है M L T minus two, R के लिए रेडियस यानी कि डिस्टेंस यानी कि एल, ईटा, ईटा जो है ये फार्मूला ऐसे बताया था आपको कि एफ बराबर होता है ईटा वी अपान जेड।